नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Knowledge Buzzz और अगर आपका Railway NTPC का एग्जाम है तो ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग ऑनलाइन एग्जाम में आप लोग को किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, कैसे आप अपने अटेम्प्ट को ज़्यादा कर सकते हो और कैसे आप एग्जाम में समय को बचा सकते हैं, पूरे के पूरे प्लानिंग को मैं बताऊंगा यहाँ पे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि इस वीडियो के बाद आप लोग को बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है ऑनलाइन एग्जाम जो आप लोग का स्टेज वन का एग्जाम होने वाला है उसके एग्जाम में। तो वीडियो के अंत तक आप लोग बने रहिएगा। एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो चलिए हम अपने टॉपिक पे वापस आते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि आप लोग को ऑनलाइन एग्जाम में किन किन बातों का ध्यान देना है। तो सबसे पहले आप लोग को ध्यान देना है, मैं पहले आप लोग को दिखाऊंगा जो Railway का ऑफिशियल मॉक टेस्ट है, जो link Railway ने जारी किया है, उसके अनुसार ही मान के चलिए कि आप लोग का पेपर सेट होने वाला है। जैसे हम साइन इन करते हैं तो साइन इन जब आप कीजिएगा यहाँ पे, ठीक है, साइन इन कीजिएगा तो सबसे पहले आप यहाँ पे जाके मान लीजिए कि यहाँ पे असमी लैंग्वेज में अभी मुझे शो कर रहा है, तो यहाँ पे जाके आपको क्या कर लेना, जो भी जैसे English आता है तो English सेलेक्ट कीजिए या हिंदी आता है तो हिंदी सेलेक्ट कीजिए। ऊपर में आपको ऑप्शन दिया ना व्यू इन, तो मान लीजिए कि मैंने English कर दिया। अब English में तो इंस्ट्रक्शन आप देख सकते हैं दस मिनट पहले या बीस मिनट पहले लॉगिन हो जाएगा और यहाँ इंस्ट्रक्शन देख लीजिएगा, नेक्स्ट कीजिएगा, ठीक है, इतना आप लोग को पता होगा। उसके बाद आप लोग को क्या करना है, यहाँ पे जाके आप लोग को क्या करना है कि हिंदी या English जो भी आपको लैंग्वेज डिफ़ॉल्ट में लेना है, जिसमें आपका क्वेश्चन पेपर होना चाहिए, वो आप सेलेक्ट कीजिएगा। बाद में भी लैंग्वेज को सेलेक्ट कीजिएगा, बट आपका डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज क्या हो जाएगा, हिंदी हो जाएगा, ठीक है। अब जब टाइम होगा वो बोलेंगे कि अब I am ready to begin पे तभी आपको क्लिक करना है जब वहाँ से इंस्ट्रक्शन मिलेगा, ठीक है। अगर क्लिक भी करते हैं तो आपको टाइम दिखाएगा कि आपके एग्जाम होने स्टार्ट होने में इतना टाइम बचा हुआ, तो वो आपको शो करेगा। तो यहाँ पे क्या कीजिएगा, I am ready to begin पे क्लिक कीजिएगा, ठीक है। I am ready to begin पे जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ये क्वेश्चन पेपर खुल जाएगा। कुल मिला के अभी प्रोसेसिंग होने में टाइम लग रहा है, देख रहे हैं खुल गया ना। अब यहाँ देखिए, यहाँ पे ntpc दिखा रहा है, यहाँ पे आप व्यू इन पे ध्यान दीजिएगा। व्यू इन यहाँ से चाहे तो आप English में भी क्वेश्चन को कर सकते हैं और चाहे तो हिंदी में भी क्वेश्चन को कर सकते हैं। मान लीजिए कि मैंने English में कर दिया, बट आगे जाएंगे तो आपको क्वेश्चन हिंदी में ही दिखेगा, क्योंकि आपने डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज क्या चुना है, आपने डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज हिंदी को चुना हुआ है। तो क्वेश्चन आपको हिंदी में ही दिखाएगा, बट आपको अगर किसी दूसरे लैंग्वेज में क्वेश्चन को देखना है तो English में करना होगा यहाँ से जाकर, ठीक है ना। तो आप अपने हिसाब से लैंग्वेज को चेंज कर सकते हैं। अब Railway इस बार के ऑनलाइन एग्जाम में क्या खास बात है तो उसको आप लोगों को ध्यान देना है। तो यहाँ देखिएगा, जो यहाँ इंपॉर्टेंट बात यह है कि Railway ने क्या किया इस बार सेक्शन वाइज क्वेश्चन को अरेंज किया। इससे पहले जो एग्जाम होते थे वहाँ सेक्शन वाइज क्वेश्चन को अरेंज नहीं किया जाता था, बट इस बार सेक्शन वाइज क्वेश्चन को अरेंज किया जाएगा।
ठीक है, जिससे आप लोग को फ़ायदा ये होगा कि आप जीके के क्वेश्चन आपको एक जगह मिल जाएंगे, मैथ्स के क्वेश्चन आपको एक जगह मिल जाएंगे और जो रीजनिंग के क्वेश्चन होंगे एक जगह मिल जाएंगे। जैसे यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर वन अगर देखते हैं तो जीके का क्वेश्चन है ये, मैं हिंदी में कर देता हूँ। क्वेश्चन नंबर वन किसमें है, जीके का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर टू भी जीके है, ठीक है, थ्री भी जीके है, सब जीके होंगे। क्वेश्चन नंबर चालीस तक अगर जाते हैं, उनचालीसवां जाते हैं तो उनचालीसवां भी क्वेश्चन क्या होगा, जीके का ही क्वेश्चन होने वाला है, ठीक है ना। अब यहाँ देखिएगा, यहाँ देखिए चालीसवां क्वेश्चन भी जीके का है। इस सेट में आप लोग को ये देख लेना है कि यहाँ देखिएगा, इस सेट में देखिएगा इकतालीसवां क्वेश्चन मैथ्स स्टार्ट हो गया। अब सत्तर क्वेश्चन तक मैथ्स चलेगा, तो हम सिक्सटी सिक्सटी नाइन क्वेश्चन देखते हैं तो ये भी मैथ्स है, और यहाँ पे जाएंगे तो ये भी मैथ्स है। अब जैसे आप 71 क्वेश्चन देखेंगे तो 71 क्वेश्चन जैसे देखेंगे रीजनिंग स्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ से लेके 30 क्वेश्चन आपको क्या दिखेंगे, रीजनिंग दिखेंगे। तो railway ने इस बार बहुत अच्छा काम किया है कि आपको क्वेश्चन को अरेंज करके दे दिया, तो इससे आप लोग को बहुत ज़्यादा फायदा मिलने वाला है। अब अगर आप लोग ऑनलाइन एग्जाम देते हैं तो आप लोगों को सबसे पहले क्या अटेम्प्ट करना चाहिए, तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, जीके अटेम्प्ट करना है। वैसे क्वेश्चन को पहले अटेम्प्ट कीजिए किसी भी सेक्शन से जिसमें आपको पेन ना उठाना पड़े, जिसका आंसर आप बिना पेन उठाए दे दे, ठीक है ना, जिसमें आपको हल्का सा भी पेन चलाए तो आंसर आ जाए। तो यहाँ पे जीके सबसे पहले बनाना है, चालीस क्वेश्चन को पहले बनाइए। इन चालीस क्वेश्चन को मान लीजिए दस मिनट में बना लेते हैं तो आपके पास एग्जाम में कितने समय बचते हैं, आपके पास एग्जाम में बच जाएंगे, आपके पास एग्जाम में कितने समय बच जाएंगे, आपके पास एग्जाम में बचेंगे अस्सी मिनट बचेंगे, या मान लीजिए सेवेंटी फाइव मिनट ही बचे हैं। तो सेवेंटी फाइव मिनट में आपके पास कितने क्वेश्चन बच गए, केवल साठ क्वेश्चन बच गए, क्योंकि पंद्रह मिनट में जितने भी जीके होते हैं उनको सोच के अच्छे से समझ के आप बना लीजिएगा। और यहाँ देखिए ऊपर में आपको दिखेगा कि आपने कितने क्वेश्चन को अभी अटेम्प्ट किया, तो सेम यही स्ट्रक्चर होगा railway के ऑनलाइन एग्जाम का भी। ऊपर में आपको दिखेगा ग्रीन वाला आपने आंसर किया है, रेड वाला आपने आंसर नहीं किया है, 89 क्वेश्चन अभी विजिट नहीं किया है हम लोग शायद, और ग्यारह क्वेश्चन हमने not answer किया है, ठीक है। आपको सिर्फ सिर्फ किस पे ध्यान देना है, ग्रीन और रेड पे ध्यान देना है, ठीक है ना। और यहाँ साइड में भी आपको दिखाएगा, यहाँ आपका नाम दिखाएगा, यहाँ आपका फोटो दिखाएगा, ऊपर में ध्यान देना है कि यहाँ पे आपको टाइम दिखाएगा कि कितना समय बचा हुआ है। सबमिट देखिए डीएक्टिवेट है तो सबमिट ऐसे भी क्लिक नहीं होने होने वाला है, तो आपको टेंशन नहीं लेना है। जैसे मान लीजिए इस क्वेश्चन का मैंने आंसर दे दिया, सेव करूंगा तो ये ग्रीन हो गया, तो यहाँ दिखा रहा है कि एक ग्रीन हो गया। फिर अगले क्वेश्चन का भी आंसर दे दिया, सेव किया तो ये भी क्या हो जाएगा, ग्रीन हो गया। अब दिखा रहा है कि नौ क्वेश्चन आपने आंसर नहीं किया, एटी नाइन क्वेश्चन आपने विजिट नहीं किया। तो मैं बता रहा था कि सबसे पहले वैसे क्वेश्चन को आप लोग बनाइए जहां पे आपको पेन तक ना उठाना पड़े, ठीक है ना, जहां पे आपको पेन तक ना उठाना पड़े वैसे क्वेश्चन को पहले आप लोग बनाइए। उसके बाद उसके बाद आप लोग क्या कीजिए, मैथ्स में अगर जब जाते हैं तो जीके में तो आप बना लीजिएगा चालीस क्वेश्चन, जीके तो बहुत जल्दी बना लीजिएगा, पंद्रह मिनट में मान लीजिए मैक्सिमम पंद्रह मिनट में चालीस क्वेश्चन बना लीजिएगा, या दस मिनट में भी काफ़ी बच्चे होंगे जो चालीस क्वेश्चन बना लेंगे। जीके में टाइम नहीं लगेगा, अगर क्वेश्चन आएगा तो आप बना लीजिएगा, नहीं आएगा तो क्यों सोचना है, ठीक है ना, उसमें टाइम बर्बाद नहीं कीजिए। मैक्सिमम पंद्रह मिनट, मैं तो बोलूँगा दस मिनट बारह मिनट में ही जीके को ख़त्म कीजिए। अब देखिए, अब आपको क्वेश्चन नंबर इकतालीस से क्या हो जाएगा, मैथ्स स्टार्ट हो जाएगा। तो मैथ्स में कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जहाँ पे आपको पेन नहीं उठाना है, जहाँ से आपको देखने से ही लग जाएगा कि ये क्वेश्चन कितने जल्दी बनेगा। जैसे ये वाला क्वेश्चन है, इसमें कुछ नहीं करना है, मेहनत भी करना है तो सिंपल सा कैलकुलेशन करना और इसका आंसर हंड्रेड परसेंट आने वाला है। तो इस क्वेश्चन को बना लीजिए क्योंकि सीधा सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है। बयालीसवां क्वेश्चन भी आसान है, यहाँ भी कैलकुलेशन करना है, ठीक है। यहाँ भी देखिए छोटा सा कैलकुलेशन है, तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन जहाँ पे कैलकुलेशन बहुत कम है, जहाँ पे आपको बिना दिमाग लगाए क्वेश्चन सॉल्व हो जा रहा है, उनको पहले बनाया कीजिए, ठीक है ना। जहाँ पे आप फंसने वाले नहीं है, जहाँ पे लग जाए कि आपको कैलकुलेशन है, जहाँ पे लग जाए कि आपको सोचना पड़ेगा, आपको इसका आइडिया नहीं है, उस क्वेश्चन को सीधा स्किप कीजिए, एक नज़र में उनको नहीं बनाइए। और एक सेक्शन जब स्टार्ट करते हैं तो उस सेक्शन को ही पहले बनाइए, ठीक है ना। ये कंडीशन मैं तब बता रहा हूँ जब ये railway का जैसा मॉक टेस्ट दिया है, क्वेश्चन को अरेंज करके दिया है, इस कंडीशन में आपको इस तरह से बनाना चाहिए कि पहले जीके बनाएं, फिर मैथ्स में उन क्वेश्चन को बनाइए जो क्वेश्चन आपसे एक बारी में बनते जा रहे हैं, जहां पे आपको दिमाग नहीं लगाना पड़ रहा है, जहां पे आपको सोचना नहीं पड़ रहा है। अब जैसे इस क्वेश्चन को देखिए कि वह, वह लार्जेस्ट संख्या पूछा गया जिसमें इतने नंबर को विभाजित किया जाए तो दो चार आठ बचे। अब इसका कॉन्सेप्ट ही आपको नहीं पता है, क्वेश्चन तो आसान है बट इसका अगर कॉन्सेप्ट नहीं पता होगा तो आप बना ही नहीं पाइएगा इसको, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, मुश्किल हो जाने वाला है क्वेश्चन, ठीक है ना। तो इस बात का ध्यान आपको रखना है। आगे देखिए, आगे जहाँ कैलकुलेशन ज़्यादा होगा उनको बाद में बनाइए, सेकेंड राउंड में बनाइए, पहले राउंड में आसान क्वेश्चन को बनाइए जो आसानी से बन जाए, ठीक है। इस बात पे आप ध्यान रखिएगा। रीजनिंग में भी वही काम करना है। रीजनिंग में जब जाते हैं तो जैसे मान लीजिए 71 में हम चले गए रीजनिंग में, तो देखिए ये है अल्फ़ाबेट पे क्वेश्चन है, तो ये आसानी से कोड लिखे तुरंत बन जाएगा, गलत होने का सवाल ही नहीं है। तो पहले वैसे क्वेश्चन बनाइए जो कम समय में बन जाए और जो बिल्कुल सही हो जाए, ठीक है ना। उन क्वेश्चन को पहले बनाइए, हार्ड वाले क्वेश्चन को बाद में बनाइए, ठीक है। और जो नहीं बनते हैं उसको बाद में सोचिए, पहले नहीं सोचिए जो नहीं बनते हैं, ठीक है ना। सोचने का काम सबसे लास्ट में किया जाता है, पहले वैसे क्वेश्चन को बनाया जाता है जो आसानी से बन जाए, बहुत कम मेहनत में बन जाए, फिर वैसे क्वेश्चन को बनाया जाता है जहाँ पे कुछ मेहनत हो, कैलकुलेशन कुछ करना पड़े या आपको अरेंज करना पड़े रीजनिंग में, तो उन क्वेश्चन को बाद में बनाया कीजिए, ठीक है। और सबसे अंतिम में उन क्वेश्चन को बनाइए जिनके बारे में आपको कुछ आइडिया नहीं है, जिनके बारे में आपको सोचना है, तो उन क्वेश्चन को सबसे लास्ट में बनाइए। कभी भी क्वेश्चन को लाइन से नहीं बनाइएगा, अगर लाइन से बनाइएगा टाइम ज़्यादा लगेगा, आपके पास टाइम कम बचेगा, दोबारा क्वेश्चन देख भी नहीं पाएंगे आप, ठीक है। तो इसी तरह बनाइए जैसा मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। जैसे ये क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 72, क्रिया प्रतिक्रिया, तो ये अपोजिट क्रिया का उल्टा क्या होता है, प्रतिक्रिया होता है। तो इसके अनुसार आपको क्या करना है, आ, इसके सिमिलर चुनना है आपको, तो ऐसे क्वेश्चन को आप तुरंत बना सकते हैं सोच के, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप लोग बनाया कीजिए, ऐसा क्वेश्चन। उसके बाद अगला क्वेश्चन अगर हम देखें, ठीक है, यहाँ पे शायद नेट स्लो है, हम अगले क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। तो देखिए ये कथन वाला क्वेश्चन है, तो ये भी आसानी से बन जाएगा, ठीक है। तो आप लोग समझ चुके होंगे कि मैंने क्या बोला, फिर से मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, जीके के क्वेश्चन बनाना है। जीके को 10 से 15 मिनट के बीच में बना लीजिए, 15 मिनट से 1 मिनट भी ज़्यादा नहीं देना है। अब कोशिश कीजिए कि 75 मिनट आपके पास बचा। अब 75 मिनट में क्या करना है कि मैथ्स आप मैथ्स से बना लीजिए, पहले एक बारी में मैथ्स बना लीजिए पूरा, ठीक है ना। और मैथ्स में मान लीजिए जो क्वेश्चन आपसे आसानी से बनते हैं उनको पहले बनाइए, फिर जहाँ कैलकुलेशन ज़्यादा है उनको बाद में बनाइए, और जहाँ आपको सोचना है उनको पहले छोड़ दीजिए, रीजनिंग वाले सेक्शन में आ जाइए। रीजनिंग में सेम यही काम कीजिए, आसान वाले क्वेश्चन को एक बार ही बना लिए, फिर जहाँ आपको कैलकुलेशन ज़्यादा करना है उनको एक साथ कलेक्ट करके बना लिए, और जहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा, जहाँ पे आपको मान लीजिए कि थोड़ा दिमाग लगाना है उनको लास्ट में बनाइए, मैं मैथ्स और रीजनिंग दोनों में, ठीक है ना। कभी भी क्वेश्चन को लाइन से नहीं बनाइएगा, लाइन से बनाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम जाता है दोस्तों, ठीक है। तो मुझे जहाँ तक लगता है कि जो क्वेश्चन सेट किया होगा, पहले आपको हो सकता है कि मैथ्स दिया होगा तो 30 क्वेश्चन मैथ्स के होंगे, फिर मान लीजिए जीके दिया होगा तो जीए दिया होगा तो 40 क्वेश्चन जीए के होंगे, फिर मान लीजिए लास्ट में रीजनिंग दिया होगा तो 30 क्वेश्चन रीजनिंग के लास्ट में होंगे। ज़रूरी नहीं है कि सीक्वेंस आपका यही होगा, हो सकता है कि पहले आपका रीजनिंग ही हो जाए, उसके बाद मैथ्स हो जाए, फिर सबसे लास्ट में जीए हो जाए। तो सभी का जो सेट होता है वो अलग-अलग तरीके से अरेंज किया होता है, ठीक है ना। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। आगे अगर हम बात करें यहाँ पे, आगे अगर हम बात करें कि मान लीजिए क्वेश्चन आपका मिक्स आ जाता है, जैसे अभी देखेंगे मॉक टेस्ट अगर आप कोई लेते हैं, जैसे ये ओलिवोर्ड का मॉक टेस्ट है, इसको मैं चालू स्टार्ट करता हूँ, तो यहाँ पे जो क्वेश्चन दिए हुए हैं ना, यहाँ पे मैं अभी इसको यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे जो क्वेश्चन आपको दिए गए हैं, मैं हिंदी में कर लेता हूँ उसको। यहाँ पे जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं ये क्वेश्चन क्या है, मिक्स क्वेश्चन है। जैसे मान लीजिए पहला क्वेश्चन मैथ्स का हो गया, पहले railway का ऐसा ही सेट आता था, मिक्स क्वेश्चन होते तो सौ क्वेश्चन मिक्स करके इन्होंने दे दिया। बट railway मुझे लगता है कि इस बार चेंज करने वाला है, इस बार क्वेश्चन को अरेंज करके वो देने वाले हैं। तो मान लीजिए ऐसा अगर सेट होता है, मान लीजिए गलती से ऐसा सेट दे देता है railway के मिक्स क्वेश्चन का कलेक्शन दे देता है आपको, सौ क्वेश्चन मिक्स दे देता है कि मैथ्स के बाद जीके आ जाता है, जीके के बाद रीजनिंग आ जाता है, फिर पाँच क्वेश्चन रीजनिंग के, फिर दो क्वेश्चन मैथ्स के, फिर तीन क्वेश्चन जीके के। तो अगर ऐसा मिक्स होता है तो पहले भी आप लोगों को क्या करना है कि जीके वाले क्वेश्चन को पहले बना लीजिए, फिर मैथ्स वाले क्वेश्चन में जो जो जल्दी से बन जाए, आसानी से बन जाए, जहाँ दिमाग कम लगाना हो उनको पहले बनाइए, फिर उसके बाद कैलकुलेशन जहाँ है उसको बना लीजिए क्योंकि उसका भी आंसर हंड्रेड परसेंट आने वाला है। फिर जहाँ पे दिमाग लगाना है उनको सबसे लास्ट में बनाया कीजिए, ठीक है।
पहले ज़रूरी क्या है कि 100 के 100 क्वेश्चन आप लोग देखिए, क्योंकि 100 क्वेश्चन देखने से ये फ़ायदा होता है कि अंत में काफ़ी क्वेश्चन आसान होते हैं। शुरुआत में क्वेश्चन हो सकते हैं हार्ड होंगे, पर आखिरी के 10-15 क्वेश्चन इतने आसान होंगे कि 10-15 के 15 सही हो जाने वाले हैं। तो कोशिश कीजिए कि 100 के 100 क्वेश्चन देखिए तो आपका चांसेस बहुत ज़्यादा बनेगा। और मैं बता दूं कि यहाँ गुड अटेम्प्ट कितना हो सकता है, तो गुड अटेम्प्ट अगर हम बात करें तो गुड अटेम्प्ट मेरे हिसाब से कम से कम 90 क्वेश्चन आप लोग को बनाना चाहिए railway के एग्जाम में। 80 से 90 के बीच में आप लोग बनाइए, क्योंकि मैं आप लोग को बोलूँगा कि जो अच्छे जोन होंगे, जहाँ अच्छे कट ऑफ जाने वाले हैं, वहाँ 80 नंबर कट ऑफ जाने वाला है। जो एवरेज जोन है वहाँ पे 72, 70 से 72 के बीच में कट ऑफ जाएगा। और जो बहुत जहाँ कम कट ऑफ देखने को मिलेगा वहाँ 65 से 70 के बीच में कट ऑफ देखने को मिलने वाला है। जैसे मैं बात करूँ इलाहाबाद जोन का, तो इलाहाबाद जोन का कट ऑफ होगा 76 से 78 के बीच में हो सकता है, क्योंकि वहाँ कंपटीशन बहुत ज़्यादा होता है। कोलकाता जोन के बारे में बात करूँ तो कोलकाता जोन का कट ऑफ होता है 72 के आसपास, वहाँ कट ऑफ देखने को मिल सकता है। फिर भी आप लोग को क्या सोच के चलना है, आप लोग को सोच के चलना है कि हमें कितना स्कोर करना है, 80 स्कोर करना है, कम से कम 80 स्कोर करना है आपको, आपको एग्जाम में, ठीक है। इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। चलिए, तो ये फिलहाल मैं यहाँ बंद करता हूँ। तो आप लोग सोच के चलिए कि आप लोग को किसी तरह भी 80 लेके आना है। और मैं एक बात आप लोग को बताना चाहता हूँ कि आप लोग का जो प्रीलिम्स का स्कोर होगा, मतलब सी बी टी वन का जो स्कोर होगा, फेज वन का स्कोर जो होगा, वो आगे के स्टेज में ऐड नहीं किया जाएगा। जो इम्पोर्टेंट होगा वो सी बी टी टू होगा। सी बी टी वन के, सी बी टी वन केवल क्वालिफाइंग इन नेचर होगा। यहाँ पे केवल आपको तेईस, बीस लाख बच्चों में आना है, बीस लाख नहीं, सात लाख बच्चों में आना है, क्योंकि बीस गुना सीट पे सिलेक्शन लिया जाएगा सी बी टी टू के लिए, क्वालिफाई होंगे बच्चे, तो सात लाख बच्चों का सिलेक्शन होगा। एक करोड़ पच्चीस लाख बच्चों में से, एक करोड़ छब्बीस लाख बच्चों में से सात लाख बच्चे निकल कर बाहर आएंगे। तो जो फाइनल मेरिट बनेगा वो स्टेज टू के एग्जाम पे बनेगा, सी बी टी टू के एग्जाम पे बनेगा। तो सी बी टी वन में फिर भी आप लोगों को कोशिश करना है कि 80 नंबर आए, क्योंकि यही तैयारी आपका स्टेज टू में काम करने वाला आने वाला है। और क्वेश्चन का लेवल जो स्टेज वन का क्वेश्चन का लेवल होता है, सी बी टी वन का क्वेश्चन का लेवल होता है, वही लेवल आपको स्टेज टू में भी देखने को मिलेगा, सी बी टी टू में भी देखने को मिलेगा। इसलिए वहाँ क्या होता है, जो कट ऑफ जाता है 85 परसेंट है, 90 परसेंट भी चला जाता है अच्छे अच्छे पोस्ट के लिए। जो एवरेज पोस्ट होते हैं, जैसे गुड्स गार्ड्स हो गया, ए एस एम हो गया, जहाँ पे वैकेंसी ज़्यादा है, वहाँ पे कट ऑफ आपको 75 से लेके 80 के बीच में देखने को मिल सकते हैं बाकी सब जोन के। बट जो अच्छे पोस्ट होते हैं उनके कट ऑफ ज़्यादा हाई जाते हैं। तो स्टेज वन में आप क्वालिफाई कर जाएंगे तो आपका तैयारी और भी अच्छा हो जाएगा, और स्टेज टू में आपको बहुत कम मेहनत करना पड़ सकता है और आसानी से सिलेक्शन railway के एग्जाम में ले सकते हैं। तो अगर अभी आप लोगों को सिलेक्शन लेना है तो आप लोगों को कोशिश करना चाहिए कि कम से कम 80 स्कोर करें तो आप लोगों का लाइफ बन सकता है, ठीक है ना। तो ऑनलाइन एग्जाम मैंने बता दिया कि ऑनलाइन एग्जाम में किन किन टॉपिक पे आपको ध्यान देना है, कहाँ कहाँ आपको ध्यान देना है। सबसे पहला पॉइंट कि 100 क्वेश्चन आप लोगों को देखना है।
सबसे पहले आपको जो आसान क्वेश्चन है, जहाँ पेन नहीं उठाना उनको पहले बनाइए। जैसे जीके के क्वेश्चन में पेन नहीं उठाना तो उनको पहले बना लिए। मैथ्स में भी ऐसे क्वेश्चन खोजिए जहाँ पे बहुत कम पेन का काम हो, जहाँ देखते ही क्वेश्चन बन जाए, जहाँ आपको कंफर्म हो कि आंसर आने वाला है कम कैलकुलेशन में, क्योंकि क्वेश्चन देख के आपको आइडिया हो जाता है। रीजनिंग में भी सेम यही काम करना है, ठीक है ना। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहा। एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा कि अगर मान लीजिए कि आप पूरा क्वेश्चन पेपर देखना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए ऊपर में दिया है क्वेश्चन पेपर का लिंक। यहाँ पे जैसे आप जाएंगे क्वेश्चन पेपर आपको दिख जाएगा, ठीक है ना। क्वेश्चन पेपर आपको दिख जाएगा। क्वेश्चन नंबर वन में क्या है, क्वेश्चन नंबर टू में क्या है। आप जैसे देखिए एक से चालीस तक मैं लगातार आपको दिखाता हूँ, तो एक बारी में आपको पता चल जाएगा कि क्वेश्चन कैसे है। आप चाहे तो तुरंत यहाँ देख भी सकते हैं, ठीक है ना। क्वेश्चन कैसे सेट किया गया है ये तुरंत आप ऊपर से जाके देख सकते हैं। और अगर हम बात करें व्यू इंस्ट्रक्शन में जाएंगे तो यहाँ इंस्ट्रक्शन दे सकते हैं। अगर आपने शुरुआत में इंस्ट्रक्शन पे ध्यान नहीं दिया होगा तो इस इंस्ट्रक्शन को बाद में आप फिर से भी देख सकते हैं, ठीक है, कि क्या कैसे कैसे आपको उत्तर देना है, क्या क्या इंस्ट्रक्शन है, ये सब ये सब चीज़ आपको यहाँ दिख जाएगा। और इसमें कुछ अलग नहीं है दोस्तों, ठीक है। आपको सिर्फ ध्यान देना है इस रेड कलर पे, इस ग्रीन कलर पे, ठीक है। रेड कलर मतलब आपने नहीं बनाया, ग्रीन कलर मतलब क्या हो जाता है, ग्रीन कलर मतलब क्या हो गया, आपने बना लिया। मान लीजिए इस क्वेश्चन को का आंसर मुझे डाउट है तो मैं क्या करूंगा, इस क्वेश्चन को पहले आंसर दे दूंगा, ठीक है ना। इस क्वेश्चन को आंसर मैं दे दूंगा, उसके बाद मैं क्या करूंगा, उसके बाद मैं क्या करूंगा, mark for review and next करूंगा। अब मार्क फॉर रिव्यू नेक्स्ट मतलब क्या हो जाएगा, आंसर भी मैंने कर दिया, मार्क फॉर रिव्यू कर दिया, और ये ये आंसर को कंसीडर किया जाएगा, ठीक है। ये आंसर को क्या किया जाएगा, कंसीडर किया जाएगा, आंसर में आपका ऐड हो जाएगा, ठीक है। तो इससे आपको ये पता चलेगा कि इस क्वेश्चन को आपको जांच करना है तो बाद में इस क्वेश्चन पे आप आसानी से पहुंच सकते हैं, खोजने में आपको दिक्कत नहीं होगा ऐसे क्वेश्चन को, ठीक है। रेड वाला तो आपको पता चल ही गया कि आपने आंसर नहीं दिया, और ये जो बैगनी कलर का दिख रहा है ना, ये पता चलेगा कि इस क्वेश्चन में आपको डाउट है। तो जब भी आप कीजिएगा तो पहले आंसर आपको देना है। जैसे इस क्वेश्चन का आंसर मैंने दिया, फिर मार्क फॉर रिव्यू मैंने किया, तो ये क्वेश्चन क्या हो गया, आंसर भी दे दिया मैंने, और मुझे याद भी है कि इस क्वेश्चन में डाउट है, हो सकता है कि इस क्वेश्चन का मुझे आंसर सुधारना है। तो ये काम आप लोग चाहे तो कर सकते हैं, बट बहुत ज़्यादा क्वेश्चन के साथ ऐसा नहीं कीजिएगा। और अंत अंत में जाके इसे ग्रीन जरूर कीजिएगा, ठीक है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे, इस क्वेश्चन पे जाएंगे, जैसे सेव एंड नेक्स्ट कीजिएगा तो ये अपने आप ग्रीन हो जाएगा, ये समझेगा कि आपने फाइनल उत्तर दे दिया। तो आपको ध्यान देना है एग्जाम के अंत तक कि आपका सभी आंसर क्या होना चाहिए, ग्रीन होना ही चाहिए, ठीक है ना। तो चलिए, मुझे अब लगता है कि आप लोगों का कोई डाउट नहीं होगा एग्जाम से रिलेटेड। अगर अब भी कोई डाउट रह जाता है तो आप लोग मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों को तुरंत वीडियो प्रोवाइड करवा दूं। आशा करता हूं कि आज का दिन आप लोग का काफ़ी अच्छा रहे। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिएगा। Thank you, आपने वीडियो अंत तक देखा। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। Thank you.